Hello students, welcome to Vijaya Study Way classes. तो जैसे कि हम लोग क्लास टेंथ का आवर एनवायरनमेंट चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो ऑलरेडी हम लोगों ने पार्ट वन डिस्कशन कर लिया, जिसमें हम लोगों ने इकोसिस्टम एंड देयर कंपोनेंट्स के बारे में समझा था। आज हम लोग पार्ट सेकंड स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम लोग फूड चेन के बारे में पढ़ेंगे, जो कि एनवायरनमेंट में बहुत ही एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ऑल्सो फूड चेन स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे कुछ ऐसे टर्म्स हैं जो कि हमें पढ़ना समझना ज़रूरी है, और ये सारे ही टर्म्स जो हैं वो मिलकर फूड चेन को बनाते हैं। तो फूड चेन पढ़ने से पहले हमें इनको समझना ज़रूरी है। देखते हैं कि ये टर्म्स क्या हैं और ये फूड चेन को कैसे बनाते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है यहाँ पे producers. All green plants, blue green algae can produce their food, sugar and starch from inorganic substances using light energy photosynthesis. ठीक है, तो जितने भी ग्रीन प्लांट्स होते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं, तो यहाँ पे एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है, क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, जिनकी वजह से ये ग्रीन दिख पाते हैं। ठीक है, और जो ये ग्रीन प्लांट्स होते हैं और ये जो ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं, ये अपना खाना खुद बनाने में सक्षम होते हैं, इसलिए इनको बोला जाता है प्रोड्यूसर्स। प्रोड्यूसर्स का मतलब होता है कि जो खुद से अपना जो खाना है या जो भी चीज़ें हैं जो कि अपने लाइफ के लिए इम्पोर्टेंट होती है, वो खुद से बनाते हैं, तो इनको बोला जाता है प्रोड्यूसर्स। तो ये अपना जो इनका जो फूड है, जो जो कि ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, लाइक शुगर, स्टार्च, ये क्या हो गए, ये ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हो गए। तो ये अपना जो फूड है, जो इनका ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस है, ये किससे बनाते हैं, ये बनाते हैं फ्रॉम इनऑर्गेनिक सब्सटेंस। और इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में क्या आता है, लाइट एनर्जी हो गया, विंड हो गया, वाटर हो गया, और आपका लाइट हो गया, सनलाइट हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से जो सबसे पहले जिस फूड चेन में जो मेन रोल होता है, सबसे पहले जिसकी हम बात करते हैं, वो होते हैं प्रोड्यूसर्स, जो कि अपना खाना खुद बनाते हैं अपने सर्वाइवल के लिए। नेक्स्ट जो आता है, जो फूड चेन में बात आती है जिसकी, वो होता है कंज्यूमर्स। ठीक है, तो including organisms which depend on producers either directly और indirectly for their sustenance, consumers depend on others for food. तो कंज्यूमर्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि अपने फूड के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए, अपने सस्टीनेंस के लिए प्रोड्यूसर्स पे डिपेंड होते हैं, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं कंज्यूमर्स। ठीक है, तो ये जो ऑर्गेनिज्म होते हैं ये डायरेक्टली भी डिपेंड भी हो सकते हैं प्रोड्यूसर्स पे और इनडायरेक्टली डिपेंड भी हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोग फूड चेन में समझेंगे कि कैसे ऑर्गेनिजम्स एक दूसरे पे अपने सर्वाइवल के लिए, अपने सस्टेनेंस के लिए एक दूसरे पे डिपेंड होते हैं। अब बात आती है कि there are four types of consumers. यहाँ पे फोर टाइप्स के कंज्यूमर्स होते हैं, हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स, पैरासाइट, ओमनीवोर्स। ये हम लोगों ने पहले भी पढ़ा हुआ है, पहले भी क्लासेस में ये टर्म्स हम लोगों ने पढ़े हुए हैं, हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स, पैरासाइट, ओमनीवोर्स। तो यहाँ समझने में इजी रहेगा। तो हर्बीवोर्स ऐसे कंज्यूमर्स होते हैं जो कि ग्रास पे और ग्रीन प्लांट पे डिपेंड होते हैं, लाइक हो गया काऊ हो गया, डियर हो गया, ठीक है। सेकंड जो कंज्यूमर आता है वो होता है कार्निवोर्स, जो इसको फ्लैश ईटर भी बोलते हैं। तो कार्निवोर्स जो होते हैं वो दूसरे एनिमल्स पे अपने फूड के लिए डिपेंड होते हैं। तो ये एनिमल्स हो गए लॉयन, टाइगर, ठीक है, तो ये कार्निवोर्स हो गए। ये दूसरे पे डिपेंड होते हैं अपने खाने के लिए, फूड के लिए। जो थर्ड कंज्यूमर की बात करते हैं हम लोग वो है पैरासाइट। ये अब जहाँ पे रहते हैं, जिस भी होस्ट बॉडी पे रहते हैं, वहीं पे लिव भी करते हैं और फीड भी करते हैं, मतलब उसी होस्ट बॉडी पे रहते भी हैं और साथ ही साथ अपना खाना भी उसी होस्ट बॉडी से ही लेते हैं, जिसको बोलते हैं प्लाज्मोडियम। और ये जो पैरासाइट्स होते हैं ये डिजीज कॉज भी करते हैं, अपने होस्ट बॉडी में बीमारियाँ भी पैदा करते हैं। थर्ड जो कंज्यूम सॉरी फोर्थ जो कंज्यूमर है वो है हमारा ओमनीवोर्स। तो ओमनीवोर्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि दोनों पे ही डिपेंड होते हैं, ग्रास पे तो डिपेंड होते ही, प्लांट पे डिपेंड होते हैं और फ्लेश पे। ये जो ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो सब्जियाँ भी खाते हैं और मांस मछली भी खाते हैं, इनको बोलते हैं ओमनीवोर्स। और इसका एग्जाम्पल है क्रो। क्रो जो होता है वो वेज वेजिटेबल्स भी खाता है और फ्लेश भी खाता है। तो इस तरीके से जो ये कंज्यूमर्स थे, फोर टाइप्स के कंज्यूमर्स थे, ये अपनी सर्वाइवल के लिए, सस्टेनेंस के लिए किस पे डिपेंड होते हैं? डायरेक्टली इनडायरेक्टली प्रोड्यूसर्स पे डिपेंड होते हैं। थर्ड जो आता है हमारा वो है डिकम्पोजर्स। तो डिकम्पोजर्स कौन से होते हैं? Fungi and bacteria which break down, decompose, decompose का मीनिंग होता है ब्रेक डाउन, किसी को तोड़ना। The dead plant animals complex compounds into the simpler one, thus decomposers help in the replenishment. तो डिकम्पोजर्स जो होते हैं उसमें आते हैं हमारे फंजाई, बैक्टीरिया जो कि अगेन एक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। ये इनका क्या काम होता है कि जो डेड प्लांट होते हैं, जो भी एनिमल्स के जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स होते हैं, इनको ये लोग ब्रेक डाउन करते हैं, डिकम्पोज कर देते हैं सिंपलर वन में, स्मॉल यूनिट में इनको डिकम्पोज कर देते हैं और इस तरीके से जो डिकम्पोजर्स होते हैं वो रेप्लिनिस रेप्लेनिशमेंट में हेल्प करते हैं। रेप्लिस रेप्लेनिशमेंट का मतलब होता है रेप्लेनिशमेंट का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ को दोबारा से उसको क्लियर करना या साफ करना या दोबारा से उसको बनाना। तो डिकम्पोजर्स क्या करते हैं, हमारे ENVIRONMENT को साफ करते हैं। कैसे साफ करते हैं? यहाँ पे जो भी ये dead plant, animal complex compound जो प्रेजेंट होते हैं हमारे ENVIRONMENT में, एटमॉस्फेयर में, डिकम्पोजर्स जो होते हैं इनको ब्रेक डाउन करके, इनका डिकम्पोज करके एक स्मॉलर वंस में, स्मॉलर यूनिट्स में कन्वर्ट कर देते हैं, जो कि हमारे ENVIRONMENT से साफ हो जाते हैं। और इस तरीके से जो डिकम्पोजर्स होते हैं हमारे ENVIRONMENT को वापस से हरा भरा बनाने में हेल्प करते हैं, क्लीन करने में हेल्प करते हैं। For example T one grass, T two deer and T three lion. तो ये जो है ये वेरियस ट्रॉफिक लेवल्स हैं, ठीक है। Trophic level one, trophic level two, trophic level three, या ऐसे बोल सकते हैं first trophic level, second trophic level and third trophic level. इसी ये जो एग्जाम्पल है इसी के बेसिस पे हम फूड चेन स्टार्ट करेंगे, तब आपको समझ में आएगा क्या है। एक्चुअली यहाँ पे ये एग्जाम्पल से ये बता रहा है कि जो प्रोड्यूसर्स हैं वो हमारे ट्रॉपिक लेवल फर्स्ट में आते हैं, जो कि जिसमें कौन से आते हैं, जिसमें आते हैं ग्रास ईटर या ग्रीन प्लांट्स आते हैं, ठीक है। सेकेंड जो ट्रॉपिक लेवल है वो हो गया हमारा डियर, ठीक है। डियर जो है वो ग्रास पे डिपेंड है अपने सर्वाइवल के लिए। थर्ड जो ट्रॉपिक लेवल है वो है लॉयन। लॉयन किस पे डिपेंड है? डियर पे डिपेंड है अपने खाने के लिए, अपने फूड के लिए। इस तरीके से हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो थर्ड ट्रॉपिक लेवल है और जो सेकंड ट्रॉपिक लेवल है, सेकंड ट्रॉपिक लेवल जो है वो डायरेक्टली फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे डिपेंड है। थर्ड जो ट्रॉपिक लेवल है वो इनडायरेक्टली फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे डिपेंड है। और इसी तरह के जो साइकिल है, इसी तरह के जो साइकिल हमारे ENVIRONMENT में, एटमॉस्फेयर में चलता रहता है। और हम जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं, वेरियस टाइप के जो एनिमल्स स्पीसीज ENVIRONMENT में, एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होते हैं, ये एक दूसरे पे डिपेंड होते हैं अपने सर्वाइवल के लिए, अपने लाइफ के लिए, अपने सस्टेनेंस के लिए। तो इसी चीज को बोलते हैं फूड चेन, ठीक है। नाउ नेक्स्ट, अब हम देखेंगे कि फूड चेन क्या होता है। Food chain, it is the sequence of living organisms in which one organism consumes another organism for energy. It is unidirectional, single directional. तो जैसे कि अभी हम लोग, हमने समझाया आपको कि जो अभी इससे पहले के एग्जाम्पल में हम लोगों ने समझा कि वहाँ पे देखा हम लोगों ने कैसे फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे सेकंड ट्रॉपिक लेवल डायरेक्टली डिपेंड होता है अपने खाने के लिए, फूड के लिए।
जबकि third trophic level directly depend होता है सेकेंड ट्रॉपिक लेवल पे और इनडायरेक्टली डिपेंड होता है फ़र्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे। तो इसी तरीके से जो क्या होता है कि एक सीक्वेंस बन जाता है, जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, एक सीक्वेंस इनमें बन जाता है एटमॉस्फेयर में, environment में, जिसमें एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म को खा के अपना जो खाना है वो लेता है। और ये जो होता है, जो फ़ूड चेन होता है वो यूनिडायरेक्शनल होता है, सिंगल डायरेक्शनल होता है, एक ही डायरेक्शन में होता है। इसको हम लोग यहाँ पे ये डायग्राम से समझते हैं। तो जैसे कि सबसे पहले प्लांट है, प्लांट हमारा क्या है, प्रोड्यूसर है, ठीक है। Then plant को किसने खाया, इंसेक्ट ने खाया। इंसेक्ट को किसने खाया, फ्रॉग ने खाया। फ्रॉग को किसने खाया, ईगल ने खाया। तो इस तरीके से एक टाइप का फ़ूड चेन चलता रहता है, जो कि एक ट्रॉपिक लेवल से सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, इस तरीके से जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं अपने खाने के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए एक दूसरे पे डिपेंड होते हैं। अब हम देखते हैं कि जो प्लांट होता है, ठीक है, प्लांट को प्लांट को खाया इंसेक्ट ने, ठीक है, इंसेक्ट को खाया स्पैरो ने, स्पैरो को किसने खा लिया, स्नेक ने। तो यहाँ पे अगेन हम लोगों ने क्या देखा कि जो वेरियस टाइप के ऑर्गेनिजम्स है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, अपने खाने के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए एक दूसरे पे डिपेंड है। अगेन प्लांट को खाया माउस ने, माउस को खाया ईगल ने। तो इसी तरीके का जो ये फ़ूड चेन चलता रहता है, एक टाइप का एक सीक्वेंस चलता रहता है, जिसमें जो वेरियस ऑर्गेनिज्म है अपने खाने के लिए, अपने फ़ूड के लिए एक दूसरे पे डायरेक्टली इनडायरेक्टली डिपेंड होते हैं environment में, एटमॉस्फेयर में। तो इस चेन को बोलते हैं फ़ूड चेन। क्या बोलते हैं? Food chain. Now next, in a food chain various steps where transfer of energy takes place is called a trophic level. ठीक है, तो फ़ूड चेन में क्या होता है कि वेरियस स्टेप्स होते हैं जहाँ पे एनर्जी का ट्रांसफ़र होता रहता है। जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा कि प्लांट को जब इंसेक्ट ने खाया, इंसेक्ट में एनर्जी आई, फिर इंसेक्ट की एनर्जी ट्रांसफ़र होगी फ्रॉग में, जब फ्रॉग इंसेक्ट को खा लेगा, फिर फ्रॉग की एनर्जी ट्रांसफ़र होगी ईगल में, जब ईगल फ्रॉग को खा लेगा। तो ये जो होते हैं, ये होते हैं वेरियस ट्रॉफिक लेवल, इनको बोलते हैं trophic level. The green plants capture one percent of sun's energy. जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं, जो प्रोड्यूसर्स होते हैं, वो सन्स एनर्जी का ओनली वन परसेंट ही यूज करते हैं। The flow of energy is unidirectional in a food chain. ये हम लोगों ने देखा कि जो एनर्जी का जो फ्लो होता है फ़ूड चेन में वो यूनिडायरेक्शनल है, ठीक है। कैसा है? यूनिडायरेक्शनल। प्लांट से इंसेक्ट में गया, इंसेक्ट से फ्रॉग में गया, फ्रॉग से ईगल में गया, क्या ये वापस हो रहा है? नहीं हो रहा है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे फ़ूड चेन में जो एनर्जी का फ्लो हो रहा है वो एक ही डायरेक्शनल डायरेक्शन में हो रहा है, जिसको यूनिडायरेक्शनल बोला जाता है। There is gradual decrease in the amount of energy from one trophic level to next sorry to next trophic level in a food chain ठीक है? तो फ़ूड चेन में क्या होता है कि जो अमाउंट ऑफ़ जो एनर्जी होती है वो ग्रेजुअली डिक्रीज होती है, ठीक है? ग्रेजुअली क्या होती है कि कम होती जाती है धीरे धीरे कम होती जाती है एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल में। तो इस तरीके से फ़ूड चेन में हम लोगों ने पढ़ा कि जो जो वन ट्रॉपिक लेवल से नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल में जब एनर्जी जाती है तो धीरे धीरे कम होती है। ऑल्सो जो फ्लो ऑफ़ एनर्जी होती है वो यूनिडायरेक्शनल होती है और जो वेरियस लेवल्स होते हैं, जो एनर्जी ट्रांसफ़र होता जाता है वेरियस स्टेप्स होते हैं फ़ूड चेन में, उनको बोला जाता है ट्रॉपिक लेवल। तो आई थिंक आप लोगों को फ़ूड चेन समझ में आ गया होगा। नाउ नेक्स्ट अब यहाँ पे हम लोग वो ही ट्रॉपिक लेवल को डायग्राम में समझते हैं, देखते हैं कि वेरियस ट्रॉपिक लेवल क्या होते हैं। तो सबसे पहले जो फ़ूड चेन का जो फ़र्स्ट ट्रॉपिक लेवल होता है, वो होता है प्रोड्यूसर का। सेकेंड ट्रॉपिक लेवल होता है हमारा primary consumer, then secondary consumer, ठीक है, एंड टर्सरी कंज्यूमर्स। तो इस तरीके से हमारा जो वेरियस जो स्टेप्स हैं जो फ़ूड चेन में रहते हैं और जो फ्लो ऑफ़ एनर्जी होता रहता है, ठीक है, तो इनको, इन लेवल्स को, इन स्टेप्स को क्या बोलते हैं, ट्रॉफिक लेवल। और जो एनर्जी फ्लो होता है वो यूनिडायरेक्शनल होता है, प्रोड्यूसर से जाता है प्राइमरी कंज्यूमर में, देन सेकेंडरी, देन टर्सरी, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे टेन परसेंट लॉ की, ठीक। टेन परसेंट लॉ हमें क्या बताता है, तो जैसे कि यहाँ लिखा है प्रोड्यूसर के टाइम पे क्या था, वन थाउज़ेंड किलो जूल एनर्जी था। जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा कि जो फ़ूड चेन होता है उसमें एनर्जी जो है वो जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ़ जाते हैं वैसे वैसे वो डिक्रीज होती जाती है, एनर्जी कम होती जाती है। तो प्रोड्यूसर के टाइम पे था हमारा one thousand kilo joule energy, then ten percent इसका कम हो गया, डिक्रीज हो गया, हमारे पास हो गया hundred kilo joule, then ten kilo joule, then one kilo joule. तो इस तरीके से क्या होता है कि जो वेरियस ट्रॉपिक लेवल्स हैं, जैसे जैसे हम ऊपर की साइड को जाएँगे तो यहाँ पे हर एक स्टेप में, हर एक लेवल पे टेन परसेंट जो एनर्जी है वो कंज्यूम हो जाती है, कम हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। तो इसको बोला गया टेन परसेंट लॉ। देखते हैं क्या है। The energy available at each successive trophic levels is ten percent of the previous level. So only 10% of energy is transferred to next trophic level while 90% of energy is used by present trophic level in its life processes. तो क्या होता है कि जब जो एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही होती है, ठीक है, तो प्रोड्यूसर्स के पास अभी हंड्रेड परसेंट एनर्जी है, बट इसने अपना सिर्फ टेन परसेंट एनर्जी ही नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे कंज्यूम किया, ठीक है, और बाकी के जो नाइन्टी परसेंट जो एनर्जी होता है इसने अपनी लाइफ प्रोसेसेस को करने में यूज़ किया। तो इस तरीके से जो टेन परसेंट लॉ होता है उसमें हमको यही बताया जाता है कि जो फूड चेन के हर एक सक्सेसिव ट्रॉपिक लेवल पे सिर्फ टेन परसेंट एनर्जी ही ट्रांसफ़र होती है from one trophic level to next trophic level. जो नाइन्टी परसेंट जो एनर्जी होती है खुद ने उस, उस पर्टिकुलर ट्रॉपिक लेवल पे यूज़ कर लिया होता है अपने लाइफ प्रोसेसेस के लिए। The concentration of harmful chemical increases with every next trophic level in a food chain. It is called biomagnification. अब यहाँ पे क्या होता है कि फूड चेन में जब एक ट्रॉपिक लेवल से नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे हम आगे की ओर बढ़ते हैं, जाते हैं, तो क्या होता है कि जो हार्मफुल जो केमिकल जो सब्सटेंसेस होते हैं उनकी कंसंट्रेशन बढ़ती है, इंक्रीज होती है। तो इस कंडीशन को बोलते हैं biomagnification. Next, maximum concentration of such chemicals get accumulated in human bodies since humans occupy the top level in any food chain. और ये जो हार्मफुल केमिकल सब्सटेंसेस जो होते हैं इनका सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन जो है वो ह्यूमन बॉडी में पाया जाता है या ह्यूमन बॉडी में इकट्ठा होता है। On the basis of this हम ये बोल सकते हैं कि जो ह्यूमंस होते हैं वो फूड चेन के टॉप लेवल पे होते हैं। और यहाँ पे हम लोग एक चीज़ ये भी इससे भी समझ सकते हैं कि क्यों ह्यूमन टॉप लेवल पे होते हैं। ह्यूमंस कैसे होते हैं? ऑमनीवोर्स होते हैं, ठीक है। ये प्लांट्स पे भी डिपेंड होते हैं और नॉन वेज जो एनिमल्स होते हैं, जो फ्लैश होते हैं, उन पे भी अपने फूड के लिए डिपेंड होते हैं। इस तरीके से जो ऑमनीवोर्स होते हैं वो टॉप लेवल के टर्सरी कंज्यूमर्स होते हैं। और यहाँ पे जो कंसंट्रेशन ऑफ हार्मफुल केमिकल्स जो होते हैं वो ह्यूमन बॉडी में सबसे ज़्यादा होता है। तो इतना था फूड चेन के बारे में जो कि हम लोगों ने आज पढ़ा समझा पार्ट सेकेंड में। जो पार्ट थर्ड एनवायरनमेंट का होने वाला है उसमें हम लोग पढ़ेंगे एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स के बारे में कि क्या कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो हमारे एनवायरनमेंट को अफेक्ट करते हैं, हमारे एटमॉस्फेयर को अफेक्ट करते हैं। So keep watching, subscribe my channel, also do like, share and comment. Thanks for watching.